देश की ततकालिन प्रधान मंत्री इंद्रा गांधी की 25 जून 1975 में लगाए गए आपात काल के विरोध में रविवार को भाजपाईयों ने काला दिवस मनाया इस मौके पर पूर्व स्वास्त मंत्री मंगल पांडे ने ततकालिन प्रधान मंत्री इंद्रा गांधी की ओर से लगाये गए आपात काल को काला अध्याय बताया मंगल पांडे ने कहा कि देश में लगाए गए आपात काल के लिए कॉंग्रिस पार्टी को जनता से माफी मांगनी चाहिए उन्होंने कहा कि इलाहबाद हाई कोट की ओर से इंद्रा गांधी के चुनाव को अवैद ठाराया गया था इसके बाद इंद्रा गांधी ने मनमानी करते हुए ताना शाही रवया अपनाया और अपनी कुर्सी बचाने के लिए देश पर आपात काल थोपा गया आपात काल में चुनावस्थागित कर नागरीकों के अधिकार का दमन किया गया मंगल पांडे ने कहा कि लोकनायक जैप्रकास नारायन नहीं से भारतिय इतिहास की सरवाधिक काली अवधी कहा था उन्होंने कहा कि आपात काल के खिलाफ सत्यागरा करने वाले हजारों लोगों को जेल भेज दिया गया जो कॉंग्रेसी आज अभिवेक्ति की आजादी और लोकतंत्र की बात करते हैं उन्हें आपात काल को याद कर लेना चाहिए इसके साथ ही मंगल पांडे ने कहा कि आपात काल के समय इंद्रा गांधी ने विपक्षी नेताओं को जेल में डलवा दिया था उस समय लालू यादव नितीज कुमार को भी कॉंग्रेस की वज़ा से जेल में रहना पड़ा था आज यही लोग केवल सत्ता के लिए कॉंग्रेस के साथ खड़े दिख रहे हैं यह नेताओं जेपी के आदर्सों को भूल गए हैं यह लोग फिर से देश को खत्रे में डालना चाहते हैं और आज ही के दिन सन 1975 में उस समय की ततकालिन प्रधान मंत्री स्रीमती इंद्रा गांधी जी ने इस देश में आपात काल लागू किया था और आपात काल लागू करके इस देश के अंदर से लोगतंतर को समाप्त करने की उन्होंने कोसिस की थी लोगतंतर को मिटाने का प्रयास किया था आज के दिन को भारती जंता पाटी काला दिवस के रूप में मानती है चुकि लोकतंतर के अंदर जिस तरीके से आपात काल को लागू करके इस देश के लोगों की स्वतंतरता को छिनने का प्रयास इंद्रा गांदीजी ने किया था वह देश की लोकतंतर के लिए बहुत ही खतरनाक था और इस देश के स्वतंतता की लड़ाई में जो लाखों लोगों ने अपना बलिदान दिया था वह इस देश से लोकतंतर को समाप्त करने के लिए नहीं लोकतंतर को अस्थापित करने के लिए दिया था इसलिए हम सब लोग मानते हैं कि देश की जनता ने 1975 से लेके 1977 तक जैपरकास नहरायन जी के नित्युत्र में जो लड़ाई लड़ी वह लड़ाई लड़के इस देश को दूसरा स्वतंत्रता दिलाने का काम किया और आगे आने वाली पीडी को भी कॉंग्रेस पार्टी से और वैसे व्यक्तिवादी नित्यत्तों करने वाले लोगों से भी बच के रहना चाहिए जो इस देश के अंदर लोगतंत्र को समाप्त करने की कोशिस करता हो लेकिन आज जरूर इस बात का दुरभग्य है कि जिस कॉंग्रेस पार्टी के खिलाफ लालू प्रसाज जी मानिय मु करते हैं सत्ता लाने की राजनीती करते हैं और कहीं न कहीं ऐसा कॉंग्रेस को मजबूत करने का जो प्रयास है वह इस देश के अंदर लोगतंत्र को खत्रे में डालने की कोशिस होगी ये तो देश की जनता महसूस कर रही है कि 1975 में जो आपात का लागू हुआ था उसके बाद कैसे उस समय लोगों को चाहेवा राजनेतिक कारे करता हो सामाजी कारे करता हो या जो आप मीडिया के पत्रकार बंदू है पत्रकार बंदू को भी किस तरीके से प्रतारित किया गय था इस देश के अंदर में राजनेतिक गतिविदियों को बंद कर दिया गया था और आज किस तरीके से चाहेवा मीडिया हो या राजनेतिक दल हो स्वक्षंद्रत्ता पुरुवक अपना हर काम को करते हैं अपनी हर बात को कहते हैं कॉंग्रेस पार्टी के राजकुमार को तो जो मन करता है वो कहते हैं जिन लोगों ने इस देश के लोगतंत्र को कुचलने का प्रयास किया था आज वही ऐसे अनर्गल बाते और आरोप लगाने का काम कुछ तो अगे अगे देखिये कहां कहां जाता है मुझे तो लगता है आगे जो सिमला का अस्थान ते हुआ है वो तो विसुद परियाटन के लिए ही ते हुआ है मुझे पुर में प्रियाटन के लिए प्रियाटन के लिए प्रियाटन के लिए हुआ है अपने सपनों के आशियाओ को दे एक नई पहचान माभवानी डेक और प्रावेट लिमिटेट के साथ जो है और जहां मिलती है सभी प्रकार के इंडियन और इंपोर्टेट ग्रेनाई माबुल, सैनिटरी एवं कोटा स्टोन का अनोखा एवं आकरजग संग्रे माभवारी डेकॉर प्रावेट लिमिटेड मतलब अ कम्प्लीट फ्लोर सलुशन्स न्यू जीरो माइल दादर रोड मुजफर पूर गॉल नग्ट प्री थे प्री त्री त्री ट्री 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 एवं झाल झाल झाल